आजी वीडियो को अप्राइब रहताथ भी सी जोड़े भारतियों खेड़ोना नहीं जो मेला रोदगाट नो करी बार मुख्यों मंत्री काजय कमर इतला सदासर का सेटाइब नहीं चल चुए पंक जा सोचनर इतला प्रदान मंत्री नौरेंद्र मुदी जा आजी काजय कमर उ और क्या अंतर आया है? जंदन योजना तो सभी को मालुम है और आकॉम के लिए हमारे को बहुत हीजी है डियरेट पार्टी हमारे कोट में पैसा मिल जेता है उसके लीए हम शुक्रिया अदा करतें आकॉंड कि- कि या आपने कभी अपने इस चन्ना पटना में बनने वाले यह जो अपने खिलोने हैं उसको e-market से देश में और दुनिया में उसको बेचने की कोई कोशिश की है और उसमें कोई सफलता मिलती है हम तो कोशिश कर रहे हैं फड़ा आप ही से लोग भी हमारे को बढ़ावा दिये तो हम कर सकते हैं देखिए ऐसा है सरकार तो करेगी और करना भी चाहिए और ये इसी का एक भाग है कि मैं पिछले कई दिनों से खिलोनों के लिए बोलता रहता हूँ और आज एक बड़ा कारकम भी कोशिश किया है इसके पहले जैसे अब इसम्रती जी ने बताया कि ये सिक्षा मंत्राले ने बहुत बड़ा काम किया है तो ये तो है लेकिन जब तक आप लोग भी नया और नए तरीके उसको नहीं करेंगों हर बार यहीं कहते हैंगे पर सरकार क कम करें उतना ही अच्छा है चलिए मुझे बहुत अच्छा लगा आप आपसे बात करने काम मुझे मुझे मुका मिला आप चन्ना पत्ना के उत्पादों को सिर्फ एक शेत्र राज्या या देश्मा ही नहीं दुनिया के स्तर पर हमें प्रसिद्य करना है चन्ना पत्ना के ख इसके लिए हमें मिलकर काम करना है और जैसे आपके अपेक्षाह हैं, सरकार को आप सुझाव देंगे, तो हम जरूर उसमें सक्रियत अप्रुवक आपके साथ जुडेंगे, और मैं चाहता हूं कि करनाटक गवर्मेंट भी जो बंगलूरी के स्टार्ट अप्स हैं, बंगलूर से बाते सुनकर के एक नई योजना के दिशा में हम जा सकते हैं, आप कभी बच्चों को कौन से खिलोने पसंद आते हैं, उसका कभी बच्चों से या बच्चों के माबाप से, कभी चर्चा करते हैं जो पहले से बना रहे बना रहे बना रहे बस बिग गया तो बिग गया, किया जाता है इसमें कुछ कमिकल्स कुछ भी नहीं है अच्छा आपने कभी अपने क्लश्टर में आपके हैं जो दोजाल लोग काम करते हैं उन्हें में पर्धा की कि इस वर्स सबसे नया और उत्तम खिलोना हमारे दोजाल लोगों मेंसे किसे बनाया, उसके हैं शबूर्ण फिश्टर में कोशिश करते हैं। हम 32 से काम कर रहा हैं नहीं नहीं यह कॉंपिटिशन आपके यहां जो क्लस्टर में 2000 लोग काम करते हैं उनको स्परदाग जो नया खिलोना अच्छा खिलोना नए तरीकी का खिलोना बनाएगा हमारे में से उसको इस बार यह अवर्ड दिया जाएगा तो ऐसा कोई वबस्ता आ आपने बनाई है क्या हासाफ बनाया तो पिछली बार किसको आवर्ड मिला था यह को रेशाएगा क्या बनाया था अग्या रुणानि वह रुल हनुमान बनाया था सर्थ लिभान तो पहले भी बनते होंगे अगले जब तक आप नया नहीं सोचेंगे नए तरीके से नहीं सोचेंगे, तो मैं नहीं मामता हूँ कि जो दुनिया में हमें पहुंचाना है, उसमें पहुंचाने में मदद मिलेगी, खेर आप लोग सोचिए, मैं डिपार्टमेंट को कहता हूँ, बहुत बारीके साब से बाते करते रहें, हम आगे सोचेंगे, चलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, प्रधान मंत्री जी, अब हम चलते हैं उत्तर प्रदेश के वारानसी के खिलोना बनाने वाले कारिकरों के पास, यहां के लकडी से बने खिलोने बहुत बश्रूर हैं, उत्तर प्रदेश का वारानसी टॉय क्लस्टर, भारत के आधरणी प्रधार मंत्री जी को सभी बना स्वासियों के तरक से आप बैठिये, आप बैठिये, और वारानसी में आया हूँ, और आप हर हर महादेव नहीं बोले, ऐसा कैसे हो सकता है? मैं रावेश्वर सी, वारानसी लगड़ी खिलोना बनाने कहां सिल्पी हूँ, भारत सरकार में हमको 2015 में नेशलन मरी डिवार्ड से पुरुस्कित किया हुआ है, और वारानसी में जो लगड़ी खिलोना बनाने वाले लोग हैं, गरीब बारस हो हैं, गरमनती जी, उसमें से एक पुरुस हैं, दोस्तों महिलाए हैं, यह खोजुमा कश्विरी गर्ज और आसपास के इलाकों में बिस्तित हैं, जो इसमें एक राश्टी पुरुसकार और साथ राजपुरुसकार हसिल्पी हैं, हम लोग जो लगड़ी खिलोना पहले कुरेया के लगड़ी हैं मनाते थ पुरुसों से हम लोग लगड़ी को काट लेते हैं, अब काटने के पारंपरिक टूल द्वारा कुंद मसीन पे इसको चढ़ादर के उसको मन सहाज सेफ देने के बाद में लाक जो होता है कलरफूल लाक से द्वारा इसको अंतिव रूप देते हैं 2013 में माननी प्रदान मंती जी हमारे इस लेकड़ी क्लोने को बहुदिक संपता अधिकार में रेश्टर्ट किया और हमारी ये जो कला है और सो पुरानी हैं, हमारे पुरुवज जो है इसको इसी पारंपरिक कला से इसको बनाते चले आ रहे हैं, हम लोग सभी आटिजन भाई आए बिल case इस Cambridge को पुरागे बढ़ा रहे हैं वहारे यहां पर विभीण परकार के लखड़ी ख्यलोने बना इलाते आ जैसे कि बच्चों के लिए चुशनी हिफ जो कि जब निकलता है तो मानिपरदान मंतिजी बच्चों के लिए चुसनी बनाए आता है और हम जो खेलते हैं लट्टू जो रसी वाला है वो बनाते हैं हमारा और भी उत्पाद जो की घरलू उत्पाद भी है अचाहिए मुझे बताईए बैद कि मैं तो आता रहता हूं तो जब भी आ बच्चों की बड़ी विश्यस्ता होती है जो अगल वगल में देखते हैं ना उसको वो जीना चाहते हैं मैं पक्का मानता हूं कि आज कई घरों में बच्चे जब खिलोने लेकर के खेलते होंगे तो माबाप से जड़गरा करते होंगे कि मेरे खिलेने के मास्क लगाओ वो आगरह करते होंगे कि मेरा खिलो के ने को मास्क क्यों नहीं है क्या कभी आप यह सोचते हैं कि अभी कोरोना है तो बच्चों को भी खिलोना वो चाहिए जिसको मास्क चाहिए अलग से मास्क देना चाहिए बच्चा मास्क खिलोने के पहना है और बच्चा करता ही है आपने वो अस्पताल में पैर उंचा करके कर रखना पड़ता था, लेकिन वो रोती थी, मानती नहीं थी, फिर उस डॉक्टर ने उस मनोवैग्यानिक तरीके से एक खिलोना जो उसको पसंद था, उसको उसके साथ सुलाया, और खिलोने को भी वैसे ही पैर में फैक्टर ऐसा करके क्या कभी आप मेरे काशी के लोग खिलोनों के समन्द में बच्चा क्या सोथता है, कैसे करता है क्या कभी उसके लिए कुछ करते हैं क्या, कभी चर्चा करते हैं क्या, क्या काशी विश्वजा लेके ऐसे मनोवैग्यानिक जो अप प्रफेसर हैं, उनको बुला करके कहते हो, जरा हमारे खिलोने वालों को बचचों को लोग कि हमें क्या करना चाहिए असा समय चर्चा करते हैं कि है कि निया ड़े GU hade बनाए है यह पहले स्ट्रेंडेंच खुलोना होता था अबे हम लोगों ने यहा ऑफी जो बच्चे इसको thing ÖD ash Unieson दिया है अभी हम लोग बारे की अपने बैटरी द्वारा इसको रोख प्रदान मंत्री ने इसको ने टेक्लाजी द्वारा इसको एटेस किया जाए जिससे कि हमारा लगड़ी खेलोना जो है और आगे बढ़े यह जो वर्क्षॉब है वो यह जो आप कह रहें ने इस काम के लिए हैं यह तॉइफैर लगाया है वो इसी काम के लिए लगाया है अब आप इसका फायदा उठाइए और प्रदान मंत्री का इंतजार मत कीजिए यह प्रदान मंत्री ने इसलिए आपके घर में यह चीन लेकर आया है देखिए अब तो वारण से मैं एक बहत्रीन हस्तकला संकुल भी सेवा दे रहा है और आप ऐसे जाधाता लोगों का मुझे व बढ़ावा देने के लिए सरकार से जो मदद चाहिए वो मिलेगी और मैं पूरा विश्वास करता हूं कि आप लोग नया करेंगे अब तो मैं देख रहा हूं आपके साथ नौजवान पीडी भी बैठी हुई है तो नौजवान तो जुरूर कुछ नुकुछ सोती होगी दे अलग खिलोनों से खेलते होंगे लेकिन हमें भी तो लगातार इसमें परिवर्तन लाते रहना चाहिए और सरकार इस दिशा में जुरूर प्यास करेगी मुझे बहुत अच्छा लगा काशी वाश्यों से मिलने का मुझे मोका मिला धन्यवाज जी जिनाथ से बोल रही हूं हमारे यहां जयपुर में तीन कोलोनी है पहली कटपुतली नगर दूसरी कलाकार कोलोनी पानी पेच एव जगतपुरा में जिसमें हम करीब लगभग 1100 कारिगर काम करते हैं जिसमें 650 में पुरुष्य और 450 मेलाएं हैं इसका कारिये को हम खांदानी काम हैं कि हमारे पूर्वजों से हमें यह विरासत में ही प्राप्त हुआ कटपुतली जो हम बनाते हैं वो आड़ू की लकड़ी से बनाते हैं आड़ू की लकड़ी को छीलके हम अलग-अलग आकार देते हैं फिर उसको विबने तरह से पैंट करते हैं फिर उनको पोसे आगे उसको बनाके हम ऐसा सेथ देते हैं यह इस तरह से तयार होती है और 27 फरवरी 2021 को जो टोई फेर लगा है इंडिया टोई फेर उसमें हम 15 आर्टिष्टों को भाग लेने का अउसर मिला है और हम बहुत खुश है कि इसमें हमारी कला को आगे बढ़ाने का उस्साहों मिल रहा है जी का हम तहे दिल से दन्यवाद देते हैं चलिए मुझे अच्छा लगा शायद ही हमारे देश में कोई बालक ऐसा होगा कि जिसने कठपूर्ति का खेल न देखा हो और कठपूर्ति का खेल देखने के लिए उसका मन न कर गया है आप सोचिए दुनिया इतनी बदल गई टे बालक मन का आगरह रहता है उसको देखने की कुरियोसिटी रहती है वो जरा भी कम नहीं हुई है यह एक तो सबसे पहले कठपूर्तली कला से जुड़े हुए आप सब बधाई पात रहें आपके पूरवज बधाई के पात रहें और आपने इसमें गवरव रखा हुए आप मैं मैंने देखा है कि बहुती बड़े पढ़े लिखे लोगों का ओड्या समय सामने बधाई वला कितना बड़ा दढ़ी है लिखा आप कोई अशर नहीं होता है आप अपने काठपूतली के उन खिलयनों में बिलको ड़ुट जाते हैं यह मैंने देखा है और यह ही आपकी स लेकिन क्या कभी आपको सोचा है कि आप लोग आज का जो एड़राजमेंट का यूग है उस एड़राजमेंट के यूग में इस कटफुटली के खेल का बहुत बढ़िया तरीके से उप्योकर्स जैसे मान लीजे कोई आप चाहते हैं भई बच्चों को हाथ दोना चाहिए साब कार भी कर रही है लेकिन कोई साबून कंपनी वाली कटफुटली वानों को कहके हम आपको छोटे-चोटे साबुन बना के देते हैं आप कटफुटली से इल डेना साबून से जहा हाथ धोना बच्चों को सिखने वाला कार कम किजिए उस कंपनी का ईड़राजमेंट भी होग और आपको ये अरुट्राइजिंग का पैसा भी मिलेगा क्या कभी ऐसा सोचा है आप लोगों ने और ये आप लोग अभी भी प्रभाव प्रदागेन उसका कारण यह है कि आपको विचान आया कि आपकी कठपुटली मास्क वाली होगी मतलब कि आपने अधुरिक्ता के साथ जोड़ा आपने मेसेजिंग भी किया मुझे लगता है मैं भी हमारे सरकार के लोगों को कहूंगा कि कठपुटली और परंप्रागत उद्योग गुरू अपने अवर्टाइटमेंट इन दोनों को कैसे करें आपको बहुत बड़ा बिजनेस मिल सकता है